नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है Green Spoon Garden में। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे marigold यानी गेंदे के ऊपर। गेंदा एक ऐसा प्लांट है जो कि हर स्टेट और हर जगह पर ये पाया जाता है। बहुत ही खूबसूरत प्लांट होता है ये और इसका जो फ्लावर होता है बहुत सारी चीज़ों में ये यूज़ होता है, माला बनाने में, पूजा के काम में। और इसके फूल से दवाई बनती है, इसकी पत्तियों से दवाई भी बनती है और और भी कई चीज़ों पे ये काम आता है। तो चलिए आज बात करते हैं इस प्लांट को आप कैसे ग्रो कर सकते हैं और इसकी केयर क्या है और कैसे आप इसको लगा सकते हैं। देखिए, गेंदे का जो प्लांट है वो सर्दियों में ज़्यादातर लगाया जाता है। इसको आप खेत में भी लगा सकते हैं और अपने घर के अंदर किसी प्लांटर के अंदर भी लगा सकते हैं। तो इसको लगाने का क्या तरीका है? देखिए, बहुत से लोग क्या है इसको बीज से भी उगाते हैं। जो ये ये जो उसकी पीली पीली पत्तियाँ होती है, इसको आप एक एक कर कर निकाल कर सॉइल में लगा दीजिए और हल्की सी ऊपर से सॉइल डालकर इसके ऊपर वाटरिंग कर दीजिए। एक हफ्ते के अंदर आपका प्लांट जो है वो निकलना शुरू हो जाएगा। तो यही एक तरह से इसका बीज होता है। एक तो ये तरीका होता है इसको ग्रो करने का। दूसरा तरीका होता है इसको ग्रो करने का, इसकी बनी बनाई मार्केट से पौध आती है, पाँच रुपये या दस रुपये में आपको वो एक पौध मिल जाएगी, वो आप लाकर लगा लीजिए और उससे आप ये गेंदा ग्रो कर सकते हैं। अगर आप पौध लाकर इसको ग्रो करते हैं तो इसकी जो ग्रोथ होगी वो ज़्यादा अच्छी होगी, क्योंकि वो हाइब्रिड होती है और उसकी जो क्वालिटी होती है वो हमारे ग्रो किए हुए प्लांट से ज़्यादा अच्छी होती है। तो अगर आप पौध लाते हैं तो वो और भी ज़्यादा अच्छी होती है। आप हाइब्रिड इसके सीड्स आते हैं मार्केट से, वो भी लाकर इसको ग्रो कर सकते हैं। तो ये तो हुआ ग्रो करने का मेथड। अब ग्रो करने के साथ साथ जो उसकी सॉइल मिक्सचर है उसके ऊपर बात करते हैं। देखिए, सॉइल मिक्सचर इसका बहुत सिंपल होता है। सिक्सटी परसेंट आपको लेनी है गार्डन सॉइल और थर्टी परसेंट लेना है आपको कंपोस्ट। कंपोस्ट आप कोई भी ले सकते हैं, वर्मी कंपोस्ट, गाय का गोबर की खाद या फिर जो पत्ती खाद होते हैं आप वो ले सकते हैं। और दस परसेंट जो हमारा बचता है वो है सैंड। आप इसके अंदर अगर सैंड मिलाएंगे तो जो सॉइल होगी वो ज़्यादा अच्छी बनेगी, थोड़ी भुरभुरी रहेगी और जिसके अंदर से प्लांट आपका बहुत अच्छे से ग्रो होगा। और एनपीके की अगर बात करें तो आप इसको एनपीके भी दे सकते हैं फ्लावरिंग के लिए। एनपीके उन्नीस उन्नीस आता है, एनपीके बीस बीस आता है। तो अब ये अगर देंगे तो आपकी फ्लावरिंग ज़्यादा अच्छी होगी। हर पंद्रह दिन में आप इसके ऊपर थोड़ा सा स्प्रे कीजिए एनपीके उन्नीस का बीस का। और साथ में अगर आपको फ्लावर ज़्यादा चाहिए तो आप डीएपी का यूज़ कर सकते हैं। डीएपी के दस से बारह दाने प्लांट के अंदर डाल दीजिए और बहुत अच्छी फ्लावरिंग देगा डीएपी डालने के बाद। पहले मिट्टी को थोड़ा सा भुरभुरा कीजिए, यानी कि हल्की सी मिट्टी को खोद लीजिए और इसके बाद उसके अंदर वो दाने डालकर वाटरिंग कर दीजिए शाम के टाइम पे, तो प्लांट आपका एक से डेढ़ हफ्ते के अंदर बहुत अच्छी फ्लावरिंग देगा। अब बात करते हैं इसको रखने की कि हमने प्लांट उगा भी लिया है, हमारा प्लांट उग भी गया है। अब प्लांट उगने के बाद हमें इसको रखना कहाँ है, शेड में रखना है या फिर धूप में? देखिए, जितने भी फ्लावरिंग प्लांट होते हैं और स्पेशली जो सर्दी वाले प्लांट होते हैं, इनको पसंद होती है धूप।
जितने भी फूल आते हैं और जितने फल बनते हैं वो बनते हैं तेज़ धूप से। तो आपको प्लांट ऐसी जगह पर रखना है जहाँ पर प्लांट को कम से कम सात से आठ घंटे की धूप मिले सर्दियों के अंदर, यानी कि डायरेक्ट सनलाइट। आपने बाहर कहीं भी देखा होगा, गार्डन में या कहीं पर भी, और जहाँ पर इसकी खेती होती है, ये प्लांट ऐसी जगह पर लगाया जाता है जहाँ पर धूप अच्छी आती है। तो जितनी ज़्यादा अच्छी धूप मिलेगी उतना बड़ा हमारा फ्लावर आएगा और उतना अच्छी क्वालिटी का हमारा फ्लावर हमको मिलेगा। तो जब भी आप ये प्लांट लगाकर अपना रखें, जब आप प्लांट को ग्रो करें बीज से या पौध लाकर, तो करीब हफ्ता भर उसको शेड में रखें और शेड में रखने के बाद उसको फिर सनलाइट में ले आए, ताकि जब तक इसके ऊपर सनलाइट आएगी प्लांट आपका बहुत अच्छा ग्रो होगा। अब कुछ इंपॉर्टेंट बातें करते हैं इसकी केयर और टिप्स के ऊपर। देखिए, जब भी आप प्लांट लगाएं, प्लांट लगने के बाद जब आपका प्लांट ग्रो हो जाएगा तो उसको बीच में से काट दीजिए, कुछ दो या तीन पत्तियां छोड़कर। उससे क्या होगा, आपका प्लांट धीरे धीरे घना होता रहेगा और जितना प्लांट आपका घना होगा उतना इसके ऊपर ज़्यादा बर्ड्स आएंगी। जितनी ज़्यादा बर्ड्स आएंगी उतनी बार ये आपको ज़्यादा फ्लावरिंग देगा। तो एक तो टिप ये हुई ज़्यादा फ्लावर लाने के लिए। दूसरी बात करें जो मैंने आपको बताया धूप के बारे में, आप इसको धूप दीजिए तो ये ज़्यादा अच्छी वो करेगा। और ज़्यादा अच्छे आपका, आपको अगर फ्लावरिंग चाहिए तो इसके अंदर आपको डीएपी का यूज़ करना है। तो डीएपी यूज़ करने के बाद प्लांट जो है वो बहुत अच्छी फ्लावरिंग देगा। डीएपी देने के कई तरीके होते हैं, जैसे आप जो दाने होते हैं वो उसके सॉइल में डाल दीजिए, या डीएपी को घोल कर भी देते हैं वो डाल दीजिए डाल दीजिए। और अगर आपको डीएपी यूज़ नहीं करना और ऑर्गेनिक वे ही में ही वे के अंदर ही इसको अगर आपको प्लांट को ग्रो करना है, आपको कोई भी केमिकल फर्टिलाइजर यूज़ नहीं करना, तो देखिए मैं आपको कुछ कंपोस्ट बताता हूँ, उसको आप दे सकते हैं। सबसे पहला है इसके अंदर आपका वर्मी कंपोस्ट। आप इसको वर्मी कंपोस्ट दीजिए करीब सौ ग्राम, सौ से दो सौ ग्राम आप इसको वर्मी कंपोस्ट दीजिए हर पंद्रह दिन में एक बार। साथ में आप दीजिए बोन मील। बोन मील जो होता है वो स्पेशली फ्लावरिंग के लिए होता है। कॉफ़ी का पाउच आता है, आप कॉफ़ी का पाउच लीजिए, उसको एक लीटर पानी में घोलिए और एक लीटर पानी में घोलने के बाद उसको एक महीने में एक बार प्लांट के अंदर अगर आप इसको देंगे तो प्लांट आपका बहुत अच्छा फ्लावरिंग करेगा। उससे जो सॉइल है हमारी वो थोड़ी एसिडिक बनती है और एसिडिक बनने के साथ साथ प्लांट बहुत अच्छा रेस्पॉन्स करता है ग्रो होने में भी और फ्लावरिंग के अंदर भी। अब बात करते हैं कि प्लांट के अंदर कुछ जो बीमारी होती है वो भी लग जाती है। तो गेंदे के अंदर वैसे कोई ज़्यादा कोई बड़ी बीमारी लगती नहीं है, लेकिन इसमें क्या होता है कि मकड़ी या फिर कुछ छोटे छोटे ना मच्छर लग जाते हैं कई बार। तो मकड़ी को हटाने के लिए सिंपली जो हम पानी देते हैं पाइप से, तो उसका हल्का सा आप थोड़ा प्रेशर करके मार दीजिए तो वो मकड़ी हट जाएगी। और अगर उससे भी ना हटे, बार बार अगर आ रही है, तो आप क्या कीजिए, एक चम्मच नीम ऑयल को एक लीटर पानी के अंदर मिक्स कीजिए और उसके अंदर एक चम्मच शैम्पू या फिर साबुन मिक्स कीजिए और उसका स्प्रे अच्छे से कर दीजिए पूरे प्लांट पर। ये स्प्रे आप पंद्रह दिन में दो बार कर सकते हैं और ये बिल्कुल फुली ऑर्गेनिक है। अब बात करते हैं वाटरिंग की। जब भी आपकी प्लांट की सॉइल ड्राई हो जाए और आपको लगे कि ये उंगली से उखड़ रही है और ये सूखी हुई है, आपको तभी वाटरिंग करनी है। वाटरिंग आपको दिन में दो बार करनी है, लेकिन ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है कि वाटरिंग सॉइल को सूखने के बाद करनी है। तो दोस्तों ये थी गेंदे के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन, किस तरह से हम इसको ग्रो कर सकते हैं और किस तरह से हम इससे ज़्यादा से ज़्यादा फूल ले सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो उसको लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you so much.